Welcome friends, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon In Hindi में। तो आज हम ये जानेंगे कि वकीलों को कानून में क्या छूट मिली हुई है। दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप कर लीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो आज हम ये जानेंगे कि वकीलों को कानून में क्या छूट मिली हुई है। लॉ की पढ़ाई पूरी कर लेने के बाद एडवोकेट्स को बार काउंसिल का एग्ज़ाम देना होता है। फिर कानूनी रूप से आप वकील बन जाते हैं। फिर आप भारत के किसी भी कोने में जाकर अपनी वकालत कर सकते हैं। लेकिन वकीलों को गिरफ्तारी से छूट दी गई है। पुलिस वकील को गिरफ्तार नहीं कर सकती। कोई भी वकील अगर कोर्ट जाता है तो किसी भी वकील को पुलिस गिरफ्तार नहीं कर सकती। या फिर कोई Advocate कोर्ट में मौजूद है तो सिविल केसेस में पुलिस वकील को गिरफ्तार नहीं कर सकती। अगर किसी भी वकील के खिलाफ सिविल केस दायर हो तो पुलिस वकील को कोर्ट जाते समय या फिर कोर्ट में गिरफ्तार नहीं कर सकती। अगर जेल में किसी भी कैदी से मुलाकात करनी है तो जेल के नियम के अनुसार ही वकील कैदी से मुलाकात कर सकता है। वकील चाहे तो कितनी बार भी कैदी से मुलाकात कर सकता है। पुलिस प्रशासन वकील को नहीं रोक सकती। क्लाइंट या वकील के बीच में कोई भी बात होती है तो वकील के पास ये राइट है कि वो बात को अपने तक ही सीमित रखे। पुलिस या फिर कोर्ट वकील को मजबूर नहीं कर सकता कि वकील ने जो क्लाइंट से बात की है उसको डिस्क्लोज करे। वकील भारत के किसी भी कोर्ट में जाकर प्रैक्टिस कर सकता है। तो I hope दोस्तों आप ये समझ गए होंगे कि वकीलों को कानून में क्या छूट दी गई है। ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।